नवस्कार दोस्तों मद्द पर्देश सिक्चक भरती वर्ग एक वर्गिदों के सभी वविस्ट के सिक्चक गुड़ों का एक बार पुनास भागर थे राम सर यूटूब चैनल में और प्यारे मित्रों जैसा कि आप सभी को वितित है कि मद्दप्रदे सिक्चक पातत परिक्षा वर्ग एक वर्गदों के आने वाले दुनों में काउंसलिंग पिरकिरिया प्रारम होने वाली है जिसको लेकर रोस्टर भी जारी कर दिया गया था पदों की संख्या आप सभी को पता चल गई है प्रतिक विसाई की आज के इस वीडियो सेसन में हम आपको ये वताएंगे जो आपकी काउंसलिंग पिरकिरिया प्रारम भिक चरन होंगे क्योंकि अभी जो काउंसलिंग पिरकिरिया के लिए बताया हुआ हुआ है वो प्रतम काउंसलिंग पिरकिरिया रहेगी पहला राउंड होगा आपका वर्ग एक वर्ग दो का तो उसमें जो अभ्यारती चायनेत होंगे या जो अभ्यारती वेटिंग दिस्ट में आएगे तो वेटिंग दिस्ट वाले अभ्यारतियों के लिए कितना मौका रहेगा और फिर्थम counselling प्रिषै के लिए किन-कन अभ्यारति को merit में सामिल किया जाएगा अब यह तो विशाय रहेंगे तो वीडियो आप सभी लोग पूरा देखी गए, मित्रों से नेविधन है और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा इससे पहले मात्मू सुचना है कि सभी अभ्यारती ने बर्गे 3 का फार्म भर दिया होगा और भर्गी 3 की ऑनलाइन प्राक्टिस सेट के लिए प्यारमित्रों परिक्षायव के माद्यम से आप लगा सकते हैं जिस परकार भर्गे को बर्गे 2 में लगाया था यहां से प्राक्टिस सेट लगा सकते हैं प्रत्यक विसाय का लग-लग सेट बनाया हुआ है और जब भी आप यहां से कोई भी प्राक्टिस सेट परचेस करते हैं एफल्टी परचेस करते हैं पैकेज परचेस करते हैं तो यह कूपन कोड हमेंसे याद कर लेजए और इसको लेज़ जो है राम सट G25 इसको यूज़ करने पर आपको 25% तक काउफ मिलेगा तो जब भी आप कोई भी टेसरीज परचेस करें FLT परचेस करें ये कूपन कोड़ आपको वहां मांगा जाएगा तो ये कूपन कोड़ आपको यूज़ करना है चलिए तो सबसे पहले मैं आपको यहां पर आदेस बता लिता हूँ जो काउंसलिंग करिया के संब्दे में बताया हुआ था बर्गी प्रिगी करिया के जो च्रन दिये गया थो इसमें बिंदु किरमांग कंदरा पे आप यहां देखेंगे क्या दिया गया है पात्यता परिच्छा में निधारत प्रितिसत के अंकों के साथ उत्रीन करने वाले अनारक्षित वर्ग अब ध्यान दीजेगा अनारक्षित वर्ग अब ध्यारती आर्थिक रूप से कमजोर EWS की सेड़ी में आने वाले अपनी फ्रिवेस्ट आएमपी ओनलाइन पोर्टल पर कोई कार्वाई आपे एक्षित नहीं करें को तेवित अनारक्षित वर्ग के मद्द्भी के मुल लवास हैं उनके लिए इक कीut कि अपको देहन होगा कि आपका मुबार्ड लमबार ने और यहीं आपको ईमेल I.D चेंज होचुकी है ठीक है तो आप को को उसको लेकर आपको अपडेशन का कारे कराना है और उसको लेकर आप अपने जिला सिक्षादी कारी के पास जा सकते हैं और उसको लेकर मैंने बताई भी था कि ओनलाइन यह आप करना चाहते हैं तो आज कमेंट कीजेगा यह आप लोग चाहते हैं कि आपको आपकी मोबाल अ आइडी वही है तो चलेगा हाँ यदि इमेल आइडी चेंज हो गई मोबाल लंबर नहीं है या फिर दोनों में से कोई एक होना जरूरी है दोनों में से तो कोई एक ठीक है तो ओटीपी बस चाहिए है तो आप इमेल आडी पर ओटीपी बुलबा लिजिए गा या तो आप अब जो हमारे पीवी ने जारी की थी तो मैंने आपको पहले बता दिया कि जो पीवी की चेंज सूची है ये केबल आपकी सब्जेक्ट में अबराल मद्य प्रदेश में हजार बच्चों के अंदर रेंक बताई गई है इसमें कहीं न कहीं दूसरी और आरक्षन भी नहीं है और महिलाओं को उस 50% आरक्षन भी किसी को कोई भी आरक्षन नहीं दिया गया उनका काम था केबल कि जो बच्चे 100 एक हजार जो बच्चे हैं जो इन्होंने अच्छे अंक प्राप्तिक है उनको उन्होंने प्रदर्सित किया है तो वो कोई एक मेरिट सूची नहीं है वो ए MPO Online के माद्यम से जारी की जाएगी ठीक है अब यहां पर जो सूची जारी की जाएगी उसमें क्या हो जाएगा कि जो मुख्य चैन सूची होगी जिसमें प्रतिक्षा चैन सूची जो होगी मुख्य चैन सूची और दूसरी प्रतिक्षा सूची जिसमें वेटिंग वाले ज पर रिक्त पतों की संक्या है उसके हिसाब से आप सभी के यहां पर कांस्लिंग की जाएगी आपकी जारी हो जाएगी बीस फरवरी को बरग दूखी उसके बाद आप सभी को कराने पड़ेंगे दस्ताविस सत्यपन कराना पड़ेगा उसकी तीथी भी पता दी गई है वैसे तो माहे का नाम बता गया है कि इस माहे में होगी लेकर तीथी का नियधार भी नहीं किया गया है उसके बाद आपका जो होगा डाकुमेस वेरिफिकेशन होगा पूरा एक एक बाई स्टेप आप स भी आप अपनी चैन का दावा नहीं कर सकते क्योंकि आपको जो आवसक दस्तावेजों का सत्यापन कराना है उसके समय भी यदि आपने कोई भी डाकुमेस में तुति निकलती है तो आपको वहां बाहर कर दिया जाएगा इसलिए इन्होंने साप साप लिखा है कि आप फानल अपनी सेलेक्शन का दावा नहीं कर सकते उसके बाद आपकी परिवेक्षा उधी भी ली जाएगी ध्यान दीजेगा कब तक नहीं कर सकते जब तक परिवेक्षा उधी में पास नहीं हो जाते डॉकुमेस वेरिफिकेशन में आप पास नहीं हो जाते तो आपको उसके आगे कि पहले तो आपको कराने पड़ेंगे वेरिफिकेशन उसके बाद आप सभी को प्रिवेक्षा उधी में समलेत रूप से कारे कराना पड़ेगा इस प्रिकार से आपको पूरी प्रिकिरिया के माध्यम से ही आपका चेंड किया जाएगा तो यहां पर यही कहा गया है अब यहां पर ध्यान दीजेगा कि जो अभ्यारती हमारे अथिती सिक्षक है उनके लिए यहां पर साप साप निर्देश दिएगा है कि प्रिविद्रिक सूची में जिन अभ्यारतियों के नाम प्रदेशित किये जाएगे उन्हें निर्दारित फीस जमाकर MPI online portal पर निर्दा कि यहां पर यह तक होगा अथिती से क्या दाद पर है तो तो यहाँ पर हमने आपको बताया है उपर थम्रेन में लिखाई कि आपकी फर्स्ट राउंड की पर किरिया की जाएगी पहली राउंड की काुंसिलिंग फिरिया होगी वर्ग एक में लगभग लगभग 5600 कुछ पद आपके यहां पर संबलित हैं वर्ग दो में एक में 15000 हैं बर्ग दो में सम्तिंग सम्तिंग आपके यहाँ पर 5600 पद हैं तो जो विसाइबार पदों का वेपन बताया गया है रोस्टर में उसके असाब से आप सभी के पदों के असाब से आपकी काउंसिलिंग ली जाएगी तो अब यहाँ पर जो अभ्यारती मेरिट में आएंगे या पर चांस यह रहेगा क्युकि हो जो इसमें क्या होगा दोस्तों पहले काउंसिलिंग पर के रिया आका फारो तो इन्होंने बता दिया है अब दूसरे राउंड में जो बत्य हुए बर्गे दो के पद हैं और बर्गे एक के हैं जो जनजाती विवाग के पद इसमें हैं हो सकता है कि जनजाती विवाग आने वाले दनों में अपना रोस्टर भी जारी कर दे तो जो बचे हुए पद हैं उसके माद्यम से पहला पहली में चांस बत तो वहाँ पर आपकी waiting हो सकता है कि रियल हो जाए इनकेस नहीं होती है जनजाती बिबाग चाहता है कि मुझे साथ में counseling नहीं करानी है इनकेस अभी final नहीं हुआ है तो इसलिए अभी तक उन्होंने जारी भी नहीं की है अपना रोस्टर जारी भी नहीं किया है इसलिए अभी तक कि हो सकता है कि जनजाती बिबाग कहे कि मुझे अलग से कराना है तो अलग से कराता है तो क्या फायदा होगा फायदा यह होगा कि अभी अभ्यारतियों को आपने पता होगा 31 December 2019 तक यदि आपका graduation complete नहीं हुआ है तो आपको counselling से बाहर कर दिया जाएगा ध्यान दीजेगा तो क्या है यहां पर जब form भराता आप सभी ने उस समय तो निर्देश जारी कर दिया थे कि आप जिन लोग अभ्यारती हैं वो form भर सकते हैं आप उनने form भी भरा परिक्षा भी mark sheet उनके पास नहीं आए हो सकता है कि जुलाई तक आजाए लेकर वहाँ पर 2019 तक ही complete चाहिए है 2020 तक नहीं चाहिए ध्यान दीजेगा यदि आपकी 20 जनवरी में भी आ जाती है तब भी आपकी accept नहीं की जाएगी ध्यान रखिएगा चाहे आपने बीएट डियेट की mark चाहे साल तक है ना तो पहली round में ना आके second round में उनका आपन नाम आ जाएगा और दूसरी बात important यह है कि जो बर्ग दो के अभ्यारती है अभी पूर्टा में नहीं कह सकता लेकर हां आंसिक रूप से मुझे पूर्ण रूप से पता है कि जो रोजगार पंजियन का आपने वीचो से अभी सुना होगा यही सरकार रोजगार पंजियन वर दो वाली अभ्यारतियों के साथ लागू करती है तो जो बाहरी स्टेत के अभ्यारती होंगे कहीं नहीं बाहर हो जाएंगे जो मेर्ट लिस्ट जारी हुई है उसमें बंद दो अभ्यारतियों में से बाहरी स्टेट के अभ्यारती अच्छी रिंगों के साथ मेरिट लिस्ट में समलित किये गए तो चिंता करने की आप सकता नहीं है आप सभी को हर प्रिकार से फायदा मिलेगा यहां पर हो सकता है कि जंजाती विवाग भगवान की किरपया से अपने उग्यान और हिंदी में खाली हो रहे हैं वहां पर फिल अप कर दिये जाएंगे वहां पर ज्यादा पदों की संख्या आ सकती है ठीक है तो यहां पर आपको यह दो फादे मिल जाएंगे तो आप सभी को भिलकुल भी परिसान होने की जरुवत नहीं है वेटिंग में भी आ तो अब यहां पर आपने एक चीज़ देखी होगी लखा हुआ है पदों की संख्या में कमी व्रद्धी की जाए सकती है और यह जो पत्रम चलान है यह बर्ग एक की में बता रहा हूं प्रात्मिक उच्चितर सिक्षग वर्दी के में यहां पर बता रहा हूं ठीक है तो यह यहां पर साब साब निर्देश दियेगा है कि कमी भी हो सकती है तो यह यहां पर निर्देश दियेगा है को हो सकता है कि बर्ग एक में पदों की संख्या में बर्ग दों की संख्या में व्रदी संभाव है क्यूं संभाव है क्यूंकि आप यहां देखेंगे यह जो आया था केबल मद्य पर्देश में अब यहां देखेंगे कि अतिती सिक्षकों के रिक बर्ग तीन में 28308 हैं बर्ग एक में यहां पर देखेंगे आप 17000 कुछ पाद हैं और बर्ग दो में आप अखेंगे कितने कार रिक्त पाइंगे किieur कार रिक्त पह भी यहाई जहाना है तो ये जो रिक्त पद ही कहला है हमारे लिए एक प्रकार से हम कहें तो ये जो गर्णा बताई जा रही है कि काफी हमारे लिए रिक्त पदों की संग्या काफी हो जाएगी ठीक है ये से साब से यदि सरकार चाहती है कि हाँ पदों में ब्रदी करना है तो बिलकुल कर सकते हैं ब्रिस में भी निर्देश दिये गए हैं अब क्या है कि बर्ग जो हमारी सेकंड काउंसलिंग होगी उसमें क्या हो सकता है तो सेकंड काउंसलिंग का मैं आपको इस्पिस्ट कर दूं दोस्तों सेकंड काउंसलिंग प्रिकिरिया तदो प्रांथी की जाएगी जैसे ही बर्ग एक की या बर्ग दो की पिर्थम काउंसलिंग के लिए संपन होती है उसके बार डेट फिक्स कर दी जाएगी कि बर्ग जो सेकंड राउन होना है वो कब तक हो जाएगा जैसे अभी आपने देखा होगा पटवारी में हुआ था तो पटवारी में जो आप ध्यारती फरस्ट मे नहीं आपायते हैं उनको सेकंड में ले लिया गया था और सेकंड राउन में उनका हो भी गया है ठीक है तो चिंदा करने की आपसकता नहीं है यदि बेटिंग में भी नाम आ रहा है तो अच्छे चांस हैं आप सभी के पास में और यदि हां मेरिट लिस्ट में नाम आ रहा हैं जो नियम बताय हुए हैं तो वो अभ्यारती बाहर हो सकते हैं उसको लेकर मैं कम्प्रीड वीडियो और बना दूंगा और इसमें कोई डाउट हो रहा है आप सभी को जो मैंने अभी तक बताया है तो मुझे कमेंट जरूर करें यह मैंने अतिती अतिती शिक्षकों का डाटा बता हुआ है कि इतने अतिती शिक्षक यह हमारी ही पद हैं यह साभी हमारी ही पद है क्यूंकि अतिती शिक्षक हमारी पहरी कारी कर रहे हैं जब हम नियुक्त किये जाएंगे तो अतिती शिक्षकों को यहां से हटाया जाएगा क्यूंकि हम निम वीडियो बनाके संपूर्ण जानकारी उसमें देदूना फिलाल इस वीडियो में इतना ही प्याद मित्रों जहंद बंदे मात्रम